दोस्तों, आपके गर्भ में शिशु की स्थिति और शिशु के विकास को देखने के लिए गर्भावस्था के दौरान अल्ट्रासाउंड डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, जो कि बहुत जरूरी होता है। आज मैं इस वीडियो में आपके बहुत सारे सवालों के जवाब दूंगा, जैसे कि क्या अल्ट्रासाउंड करवाने से कोई नुकसान होता है, क्या अल्ट्रासाउंड करवाते वक्त कोई तकलीफ होती है, अल्ट्रासाउंड कब करवाया जाता है, कितनी बार करवाया जाता है, पहला अल्ट्रासाउंड प्रेगनेंसी में कब होता है और अल्ट्रासाउंड कितने प्रकार के होते हैं। आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में चर्चा करेंगे और आप सबका मेरे चैनल Tandrust India में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे अल्ट्रासाउंड क्या होता है। अल्ट्रासाउंड को सोनोग्राफी भी कहा जाता है और ये दोनों एक ही होते हैं। और अल्ट्रासाउंड स्कैन में हाई फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनि तरंगे पेट के जरिए गर्भाशय में भेजी जाती है और यह तरंगे शिशु को छूकर वापस आ जाती है और यह तरंगे कंप्यूटर स्क्रीन पर तस्वीरों के रूप में उभर कर सामने आती है। इसे अल्ट्रासाउंड कहा जाता है। अल्ट्रासाउंड क्यों करवाया जाता है? गर्भावस्था के दौरान शिशु मां के गर्भ में होता है और मां के गर्भ के अंदर झांकने का कोई भी ऐसा माध्यम नहीं होता, केवल अल्ट्रासाउंड ही एक ऐसा माध्यम होता है जिससे मां के गर्भ के अंदर झांका जा सकता है। इसलिए डॉक्टर शिशु को चेक करते हैं प्रेगनेंसी ठीक ढंग से विकसित हुई है या फिर नहीं, यह अल्ट्रासाउंड में देखा जाता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, ये सभी चीजें अल्ट्रासाउंड में देखी जाती है। इसलिए गर्भावस्था के अलग-अलग स्टेजेस पर अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है। अल्ट्रासाउंड करवाने से पहले तैयारी। गर्भावस्था की शुरुआत में अगर आप अल्ट्रासाउंड करवा रही हैं तो आपको इससे पहले कई गिलास पानी पीने की आवश्यकता पड़ेगी। यह इसलिए ताकि भरे हुए मूत्राशय के कारण गर्भाशय आपकी श्रोणि क्षेत्र से उभर कर सामने आ सके और भरे हुए मूत्राशय से डॉक्टर को आपके शिशु को अच्छी छवि लेने में मदद मिलती है। डॉक्टर आपके पेट पर आमतौर पर एक ठंडा सा जेल डालेंगे और हाथ से आयोजित एक छोटे से ट्रांसड्यूसर को पेट पर घुमाएंगे ताकि शिशु को देखा जा सके। क्या अल्ट्रासाउंड सुरक्षित होता है? दोस्तों, वैसे तो प्रेगनेंसी में अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल लगभग 45 सालों से हो रहा है और अभी तक इसका कोई साइड इफेक्ट सामने नहीं आया है। हालांकि इसमें हाई फ्रीक्वेंसी की तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये जो तरंगें होती हैं इतनी स्ट्रांग नहीं होती जिससे शिशु और गर्भवती महिला को कोई नुकसान हो। गर्भावस्था में अल्ट्रासाउंड कब कब होता है? हर गर्भवती महिला के लिए अल्ट्रासाउंड अलग-अलग हो सकता है। पहला अल्ट्रासाउंड कब होता है? आपको अपना पहला अल्ट्रासाउंड स्कैन गर्भावस्था के लगभग पांच सप्ताह में करवाना पड़ सकता है।
हालांकि हर गर्भवती महिला के लिए अल्ट्रासाउंड अलग अलग हो सकता है और अगर आपकी गर्भावस्था में कोई परेशानी नहीं है तो हो सकता है पूरी गर्भावस्था के दौरान आपको केवल चार या पांच स्कैन करवाने की जरूरत पड़े। पहले अल्ट्रासाउंड जो है वह पांच सप्ताह के दौरान आमतौर पर करवाया जाता है। इस समय गर्भ में शिशु की धड़कन उत्पन्न होती है और डॉक्टर शिशु की दिल की धड़कन को अल्ट्रासाउंड के जरिए चेक करते हैं। यदि पांच सप्ताह के अल्ट्रासाउंड में आपके डॉक्टर को कुछ नहीं दिखता तो डॉक्टर शिशु की धड़कन को नहीं सुन पाते, तो डॉक्टर आपको एक या दो हफ्तों बाद दोबारा अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए बोल सकते हैं। और यहां मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पांच हफ्ते के दौरान कभी-कभी शिशु इतना छोटा होता है कि वह अल्ट्रासाउंड स्कैन में नहीं दिखता, इसलिए डॉक्टर एक या दो हफ्ते बाद दोबारा आपको अल्ट्रासाउंड स्कैन करवाने के लिए बोल सकते हैं, जो कि बिल्कुल सामान्य बात है। दूसरा अल्ट्रासाउंड स्कैन आमतौर पे गर्भावस्था के तीन महीने बाद किया जाता है, जिसमें डॉक्टर शिशु का विकास, शिशु के कौन-कौन से अंग विकसित हुए हैं ये देखते हैं। पांचवें महीने में आपकी गर्भावस्था की स्थिति को देखते हुए सोनोग्राफी की जा सकती है। इसमें शिशु की हलचल, शिशु के विकास को मॉनिटर किया जाता है। 28 से 30 सप्ताह के बीच भी डॉक्टर जो है सोनोग्राफी यानी अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं, जिसमें शिशु की सेहत और विकास को देखा जाता है। 34 से 36 हफ्तों के दौरान आमतौर पर आखिरी बार अल्ट्रासाउंड स्कैन किया जाता है, यह देखने के लिए कि शिशु ने सर नीचे किया है या नहीं। इसके अलावा प्रेगनेंसी में किसी प्रकार की कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, क्या नॉर्मल डिलीवरी संभव है या फिर सिजेरियन, ये सभी चीजें अल्ट्रासाउंड में देखी जाती हैं। लेकिन अगर जरूरत पड़े तो डॉक्टर इससे ज्यादा बार भी स्कैन करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया है कि अल्ट्रासाउंड कब करवाया जाता है, अल्ट्रासाउंड कितने प्रकार का होता है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपके कोई सवाल हैं तो जरूर पूछें। वीडियो देखने के दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।